वेल स्टूडेंट्स, आपके पास पेडागोजी के दो सब्जेक्ट होंगे, एक आपका जैसे फिजिकल साइंस, दूसरा मैथमेटिक्स, हिंदी उसके साथ एसएसटी या इंग्लिश उसके साथ एसएसटी। दोनों पेडागोजी की जो मोटी वाली फाइलें हैं जिनमें आपने लेसन प्लान लिखने हैं, उसमें सबसे पहले स्टार्टिंग में आपको microteaching लिखना है। What is microteaching, its definitions किस किस ने दी हैं और ये क्या होता है, इसका साइकिल क्या है, ये पूरा डिटेल में एक बार इसको लिख लीजिएगा और उसको ध्यान भी रखना है, क्योंकि microteaching means for the skill development. अब स्किल के लिए क्या-क्या स्किल हो सकते हैं, बहुत सारे स्किल हो सकते हैं, वो अभी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर जो microteaching है, microteaching का क्या माइक्रो मीन होता है small, small scale of teaching. तो किसी एक पर्टिकुलर स्किल या कौशल को डेवलप करने के लिए होता है, जिसमें क्लास में बच्चे पाँच से दस तक होते हैं और इसमें जो टीचिंग होगी that will be only of the six minutes, but the total cycle is of thirty six minute. Total cycle आपका थर्टी सिक्स मिनट का होगा, किंतु टीचिंग उसमें केवल छह मिनट की है। इसलिए आपको जो है एक एक साइकिल अपने दिमाग में ध्यान रखना है कि किस तरह से जो है हमने ये साइकिल पूरा करना है, कि पहले टीचिंग है, पहले आप प्लानिंग करेंगे, प्लानिंग के बाद फिर टीचिंग करेंगे, टीचिंग के बाद उसका फीडबैक लेंगे, फिर इसके बाद रीप्लानिंग करेंगे, रीप्लानिंग के बाद रीफीडबैक। तो इस तरह से ये आपका लगभग सिक्स मिनट का एक वो रहेगा। क्या रहेगा कि कोई भी teaching skill, microteaching skill में किसी एक स्किल को डेवलप करने के लिए। तो इसके बारे में आपने लिख लेना है कि microteaching क्या है और यह कितने मिनट का होता है और क्या-क्या है इसके अंतर्गत, ये आपने जो है ध्यान में रखना है। ठीक है, तो अब हम चलते हैं सिर्फ एक क्या।